anydesk क्या है ये इनको नहीं पता है। और आपको लगता है कि यार जब इसकी जरूरत है तभी इस सॉफ्टवेयर को मैं रखूँ, तो जब तक आप एक्सेप्ट नहीं करते तब तक सामने वाला कुछ नहीं कर सकता। आपकी दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं, ओह एक मिनट रुकिए, एक कॉल। हेलो
सर, मेरा नाम राकेश शर्मा है।
हाँ जी बोलिए,
मैंने मेरे पीसी में ओपन शॉट सॉफ्टवेयर इंस्टॉल किया है, लेकिन वो ओपन नहीं हो रहा है।
क्या आप मुझे आपका पीसी anydesk पे दे सकते हैं?
सर, ये anydesk क्या है?
ओ दोस्तों anydesk क्या है ये इनको नहीं पता है, तो आज का वीडियो यही होने वाला है कि anydesk क्या है इसके बारे में मैं डिटेल में बताने वाला हूं। पहले इनकी क्वेरी सॉल्व कर लेता हूं। हाँ जी, मैं anydesk के बारे में दोस्तों उनकी क्वेरी तो मैंने सॉल्व कर दी और वो मैंने घर बैठे बैठे की। तो अगर आप भी ऐसा चाहते कि भाई अगर आपको किसी ने टेक्निकल सवाल पूछा है, उनके पीसी में कुछ एरर आ रहा है, तो आप उसे सॉल्व करें अपने घर बैठे बैठे, तो वो पॉसिबल है एक remote software की मदद से जिसका नाम है anydesk. जी हाँ दोस्तों, और अगर आप नॉन टेक्निकल पर्सन है और आप किसी से असिस्टेंट लेना चाहते हैं, यानी हेल्प लेना चाहते हैं कि भाई मुझे एक्सेल में एक क्वेरी है, टैली में एक क्वेरी है, या कोई टेक्निकल प्रॉब्लम है आपका जो आप सॉल्व करना चाहते हैं एक टेक्निकल पर्सन से, तो आप आपका पीसी उसे remotely दे सकते हैं और वो anydesk की मदद से होता है। मैं टेक्निकल क्वेरी की बात कर रहा हूँ, फिजिकल नहीं। याद रखिए अगर आपके कंप्यूटर में हार्डवेयर का कोई प्रॉब्लम है तो भाई उस टेक्निकल पर्सन को आपको घर पे बुलाना पड़ेगा, वो आके चेक करेगा और फिर वो हार्डवेयर का प्रॉब्लम है ना, बेसिकली फिजिकल वहाँ पे उसे प्रेजेंट रहना पड़ेगा, लेकिन टेक्निकल इशू है तो फिजिकल प्रेजेंट रहने की जरूरत नहीं है। remote software की मदद से ये सॉल्व हो सकता है। अगर आपको नहीं पता है anydesk के बारे में कि anydesk से हम कोई भी पीसी कैसे एक्सेस कर सकते हैं अपने घर बैठे बैठे, या फिर हम अपने मोबाइल से कोई भी पीसी कैसे एक्सेस कर सकते हैं, या हमारे मोबाइल को हम पीसी में कैसे एक्सेस कर सकते हैं, या दो मोबाइल भी anydesk से एक्सेस हो सकते हैं, ये कैसे, अगर आपको नहीं पता है तो ये वीडियो आपके लिए। पता है तो स्किप कीजिए, नहीं पता है तो पूरा देखिए। सीधी बात, नो बकवास। मैं Satish, कंप्लीट Technology चैनल में आप सबका स्वागत करता हूं। Let's begin. तो आइए सबसे पहले कंप्यूटर स्क्रीन पे आइए। यहाँ पे आपको सर्च करना है क्रोम ब्राउजर में anydesk.com। कोई भी ब्राउजर है आपके पास, anydesk.com सर्च कीजिए। यहाँ पे आपको डाउनलोड ऑप्शन मिल जाएगा। आप गूगल पे भी सर्च करेंगे तो भी चलेगा। डाउनलोड ऑप्शन पे क्लिक करते ही यहाँ पे ये सॉफ्टवेयर नीचे डाउनलोड हो जाता है और ये दो से तीन एमबी का सॉफ्टवेयर एक क्विकली डाउनलोड हो जाता है और बहुत सारे लोग आजकल इस anydesk सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल करते हैं। यहाँ पे जैसे ही आप इसे स्टार्ट करोगे आपके सामने कुछ इस तरह से स्क्रीन आएगी जिसमें योर एड्रेस, यहाँ पे मेरा एड्रेस आपको दिखाई दे रहा है, राइट। अब मैं ये एड्रेस किसी भी पर्सन के साथ शेयर करूंगा जिसके पास anydesk है मोबाइल में या फिर उसके डेस्कटॉप में, और वो एक्सेस करना चाहता है मेरा डेस्कटॉप, तो ये जो है ये एड्रेस मैं शेयर करूंगा उसके साथ। जैसे मैंने एड्रेस शेयर किया, मुझे एक पॉपअप आएगा और मैं एक्सेप्ट करूंगा, मैं एक्सेप्ट करूंगा तो ही मेरी स्क्रीन उसे दिखाई देगी, राइट। याद रखिए, मैं आपको लाइव दिखाता हूं अभी। सबसे पहले मुझे क्या करना है, मुझे किसी का असिस्टेंट लेना है, तो मैं उसे कॉल करूंगा, बोलूंगा कि भाई मेरा anydesk का आईडी ये ले लो। ओके, तो वो टेक्निकल पर्सन क्या करेगा, अपने मोबाइल में या कंप्यूटर में जहां पे भी है वो anydesk सॉफ्टवेयर पहले इंस्टॉल कर लेगा। लाइक कंप्यूटर में है तो कंप्यूटर में, मोबाइल में है तो आपको प्ले स्टोर में जाना है, anydesk टाइप करना है, जैसे आपको यहाँ पे स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है। और मैंने ऑलरेडी इसे इंस्टॉल करके रखा है टाइम सेविंग के लिए, ओपन कर देना है। जैसे आप पहली बार ओपन करोगे तो कुछ यहाँ पे इंस्ट्रक्शन पूछेगा कि भाई हम एक्सेस करना चाहते हैं आपके मोबाइल के कुछ फीचर्स वगैरह, उसे आप अलाउ करेंगे, राइट। याद रखिए ये सॉफ्टवेयर जब चालू रहेगा तभी आपके मोबाइल को या फिर आपके कंप्यूटर को कोई एक्सेस कर पाएगा। तो यहाँ पे ये सिक्योरिटी है। दूसरी चीज़ ऐसी कि आप जब तक एक्सेप्ट नहीं करोगे तब तक कोई एक्सेस नहीं कर पाएगा, इसलिए ये सिक्योर्ड है, डोंट वरी अबाउट इट. आप एक्सेप्ट कर दिए, भाई एक इनविटेशन आपको आ गया कि भाई ये anydesk यूज़ करना चाहते हैं, आपका anydesk डेस्कटॉप पे चालू है, तो अगर आप एक्सेप्ट करते हो वहाँ पे तो ही उसकी स्क्रीन डेस्कटॉप की या मोबाइल की स्क्रीन उसको दिखाई देगी। तो डोंट वरी अबाउट इट, जब तक आप एक्सेप्ट नहीं करोगे तब तक दिखाई नहीं देगा, ये सिक्योर्ड है। तो बिना एक्सेप्ट का ये कोई भी एक्सेस नहीं कर सकता है। बहुत सारे अफवाहें लोग फैलाते हैं कि भाई नहीं anydesk मत डालो या फिर ये सॉफ्टवेयर, तो ये सॉफ्टवेयर थोड़ा सा सिक्योरिटी है। तो अब मैंने यहाँ पे anydesk इंस्टॉल भी कर लिया है, मेरे मोबाइल के अंदर ऑलरेडी डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लिया है। तो यहाँ पे आप मोबाइल में देख पाओगे remote access नाम का एक ऑप्शन मिल रहा है मुझे, जहाँ पे मैं क्या करूँगा, जिसका भी स्क्रीन मुझे एक्सेस करना है, मुझे किसी की मोबाइल का स्क्रीन एक्सेस करना है या फिर डेस्कटॉप का, मैं यहाँ पे क्या करूँगा उसका आईडी एंटर करूँगा। जैसे मेरे डेस्कटॉप का आईडी जो दिखाई दे रहा है साइड में यहाँ पे 585, मैं वही इंटर करूँगा। यहाँ पे देखिए 585 सेम एंटर कर रहा हूँ यहाँ पे 409 और उसके बाद 686। ओके, उसके बाद मैं यहाँ पे जैसे ही एरो पे क्लिक करूँगा आपको डेस्कटॉप के ऊपर दिखाई देगा एक पॉपअप आ चुका है कि भाई आपके लिए एक इनविटेशन आ गया है। तो यहाँ पे जैसे आप एक्सेप्ट करते हो दोस्तों तो सामने वाले को आपकी स्क्रीन दिखाई देगी। तो ये एक्सेप्ट करना है, रिजेक्ट करना है आपके ऊपर है, डिसमिस कर दो अगर आपको नहीं दिखानी है। अगर आपको लगता है कि यार ऐसे पर्सन ने किसी ने मतलब आपने anydesk चालू रखा और किसी ने यहाँ पे क्या किया है, रिक्वेस्ट आपको भेजी है जो आपको पता भी नहीं है, तो आप रिजेक्ट कर दो, राइट। जब आप एक्सेप्ट करोगे तो ये सारी चीज़ें अलाउ होगी जो यहाँ पे चेक है, दिखाई दे रहा है। तो मैं यहाँ पे एक्सेप्ट करता हूँ और येस करता हूँ, यहाँ पे अलाउ एक्सेस करके एक्सेप्ट कर देता हूँ। तो जैसे मैंने एक्सेप्ट किया, अभी वेटिंग फॉर इमेज आ जाएगा जो भी है मोबाइल पे, और यहाँ पे आप देख सकते हैं मोबाइल पे डेस्कटॉप की स्क्रीन दिखाई दे रही है। मैं सारी चीज़ें डेस्कटॉप की मिनिमाइज करता हूँ, थोड़ा सा डिले रहेगा जो कि हो सकता है इंटरनेट स्पीड की वजह से हो सकता है। ओके, तो अभी आप देख पाएंगे पूरा का पूरा डेस्कटॉप है। यहाँ पे मैं थोड़ा सा इसे मोबाइल को हॉरिजॉन्टल मोड में लाता हूँ 69 में, तो आप देख पाएंगे। अभी मैं यहाँ से मोबाइल से एक्सेस करता हूँ। ओहो, ये देखिए मैं माउस पॉइंटर मोबाइल पे यहाँ पे मैं टच करके घुमा रहा हूँ, राइट। मैं यहाँ पे स्टार्ट पे आ जाता हूँ और स्टार्ट पे मैं यहाँ पे टैप कर देता हूँ। जैसे मैंने टैप किया, ये देखिए, ओहो क्या बात है, स्टार्ट ओपन हो गया। ऐसे आप कोई भी फाइल फोल्डर ओपन कर सकते हैं, एक्सेस कर सकते हैं। और हेल्प प्रोवाइड कर सकते हैं। जिसको टेक्निकली कुछ पता नहीं तो उसका कंप्यूटर आप अपने मोबाइल में या दूसरे कंप्यूटर में एक्सेस करके उसका टेक्निकल प्रॉब्लम आप ऐसे सॉल्व कर सकते हैं, राइट। तो काफ़ी आसान है, कोई प्रॉब्लम नहीं इसमें, बस आपको प्रॉपर आईडी डालना है, नेक्स्ट करना है और सामने वाले ने अगर एक्सेप्ट कर ली आपकी रिक्वेस्ट तो आपको उसकी स्क्रीन दिखाई देगी, पहली चीज़। ओके, अब मैं यहाँ पे एग्जिट करता हूँ और मैं ये कनेक्शन यहाँ पे क्लोज कर देता हूँ। ये जो कनेक्शन चालू है मैं जैसे यहाँ पे क्लोज कर दूंगा, देखिए यहाँ पे वन प्लस मोबाइल से एक्सेस हो रही है, मैं जैसे इसे क्लोज कर दूंगा ये यहाँ पे सेशन क्लोज मोबाइल पे दिखाई देगा। Okay, session close, that's it. फिर से मुझे कनेक्ट करना है तो मैं यहाँ पे टैप करूँगा मोबाइल पे और यहाँ पे फिर से उसको रिक्वेस्ट चली जाएगी। अगर उसने एक्सेप्ट की, बार बार रिक्वेस्ट जाएगी, अगर उसने एक्सेप्ट की तो ही वो स्क्रीन मैं देख पाऊंगा मोबाइल पे या फिर दूसरे कंप्यूटर पे, नहीं तो ये देखिए the remote user has rejected your session request. Okay ठीक है, रिजेक्ट किया उसने तो मैं नहीं देख पाऊंगा। तो ये होता है, ये सिक्योर्ड है प्रॉपरली। दूसरी चीज़ ऐसी कि मेरा मोबाइल मैं कंप्यूटर पे देखना चाहता हूँ तो मैं कंप्यूटर पे क्या करूँगा, अभी देखिए ये कंप्यूटर पे यहाँ पे एंटर रिमोट एड्रेस करके एक बॉक्स दिखाई दे रहा है आपको, तो यहाँ पे मुझे मोबाइल का एड्रेस डाल देना है 195 जो है ऑलरेडी मैंने इसमें एंटर करके रखा था 195473407। मैं इस पर टाइप करूँगा और जैसे टाइप करके एंटर करूँगा तो यहाँ पे देखिए please wait for remote site to accept your session. Mobile में आकर देखिए एक पॉपअप आएगा, यहाँ पे आपको इसे एक्सेप्ट करना पड़ेगा मोबाइल में, राइट। अब मैं यहाँ पे मोबाइल में इसे एक्सेप्ट कर देता हूँ। जैसे मैं एक्सेप्ट करूँगा, स्टार्ट नाउ बटन पे क्लिक करूँगा। अब मोबाइल पे स्क्रीन रिकॉर्डिंग नहीं होगा, लेकिन मेरी जो स्क्रीन है मैं वो डेस्कटॉप पे देख पाऊंगा। वेटिंग फॉर इमेज डेस्कटॉप पे आएगा, थोड़ा सा टाइम लेगा ये, और जैसे ये कनेक्ट कर लेता है वैसे ही ये मोबाइल की स्क्रीन आपको दिखाई देगी, राइट। ये देख पाएंगे आप, मैं यहाँ पे मोबाइल की स्क्रीन दिखा रहा हूँ आपको। फिलहाल ये मोबाइल स्क्रीन पे रिकॉर्डिंग नहीं होगा क्योंकि ये रिकॉर्डिंग थोड़ा सा सिक्योरिटी रीज़न की वजह से रिकॉर्डिंग मोबाइल पे स्टॉप हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे आप कंप्यूटर पे देख पाएंगे कि भाई ये पूरी स्क्रीन मैं एक्सेस कर रहा हूँ। अगर मैं कोई ब्राउज़र में ओपन कर लेता हूँ वेबसाइट वगैरह, जो भी चीज़ें आप व्हाट्सअप मैसेजेस वगैरह देखना चाहते हैं, किसका क्या देखना चाहते हैं वो आपके ऊपर है। But I just tell you कि भाई ये पूरा मोबाइल आपको यहाँ पे एक्सेस मिलता है, ओके। लेकिन ये एक्सेस तभी मिलेगा जब सामने वाला एक्सेप्ट करेगा वो टर्म्स को, राइट। एक्सेप्ट नहीं करेगा तो उसे एक्सेस नहीं मिलेगा। तो इस तरह से मैंने यहाँ पे क्रोम ब्राउजर एक्सेस किया है, जो कि आप देख सकते हैं। मोबाइल स्क्रीन यहाँ पे आपको दिखाई दे रही है और ये मेरी वेबसाइट है जहाँ पे ढेर सारे कोर्सेज चल रहे हैं। टैली का कोर्स है, एम एस ऑफिस का कोर्स है, बहुत ही कम फीस में I S O certified courses चल रहे हैं, जो कि मैं आपको दिखा रहा हूँ स्क्रीन के ऊपर यहाँ पे। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो ज़रूर इनरोल कीजिए, घर बैठे बैठे I S O certificate courses सीखने का मौका यहाँ पे आपको मिलने वाला है। साथ ही में अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है अब तक तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए दोस्तों के साथ, उनको भी पता चलने दीजिए कि भाई हम किसी से भी टेक्निकली हेल्प ले सकते हैं और किसी को भी टेक्निकली असिस्ट कर सकते हैं, राइट। तो मैंने आपको आइडिया दी कि भाई डेस्कटॉप पे आप अपने मोबाइल को कैसे एक्सेस कर सकते हैं, मोबाइल से कैसे डेस्कटॉप एक्सेस कर सकते हैं, या फिर एक मोबाइल से दूसरा मोबाइल भी एक्सेस होता है anydesk की मदद से। ये आप ट्राई कीजिए, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिए। अगेन आई टेल यू, बहुत सारे लोग बोलेंगे कि भाई ये सिक्योर्ड है क्या, मैं बताता हूँ, जब तक आप एक्सेप्ट नहीं करते, मैं रिपीट बोल रहा हूँ, तब तक ये आ, सामने वाला आपकी स्क्रीन को देख नहीं पाएगा इस सॉफ्टवेयर की मदद से। तो ये सॉफ्टवेयर के बारे में जो भी गलतफहमी आपके मन में रहेगी तो वो निकाल दो, राइट। सो दैट्स इट, इस वीडियो में इतना ही। मैं सतीश लेता हूँ अलविदा, लेकिन जाते जाते एक बार फिर से कहूँगा कि अगर आप चैनल पे नए मेहमान हो तो सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन पे क्लिक कीजिए और मेरे जितने भी चैनल है उनके लिंक डिस्क्रिप्शन में दिए। Technology से रिलेटेड एक शॉर्ट्स का चैनल मैंने ओपन किया है हाल ही में, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, जो कि 60 सेकेंड में आपको शॉर्ट्स सीखने मिलेंगे घर बैठे बैठे। Bye bye.